एक जज हैं और वो जज पीएम नरेंद्र मोदी पर हावी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ तक कि उनकी चुप्पी और उनको ना बोलने की वजह से इस जज ने जिस तरीके से धोया है पीएम नरेंद्र मोदी को, वो साबित करता है कि कितनी सच्चाई के साथ वो आगे बढ़ रहे हैं। नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। दरअसल मामला होता है OneRankOnePension का, जहां पर रिटायर सैनिकों के लिए पेंशन समान तरीके से देने की बात की जाती है, जिसमें सीलबंद लिफाफे की भी बात की जाती है। मोदी सरकार की तरफ से Supremecourt के समक्ष पेश किया जाता है कि सीलबंद लिफाफे के तहत वो OneRankOnePension योजना को लागू करवाने को लेकर और उसमें किस तरीके से सैनिकों का पैसा घोटाले के रूप में दिखाया गया है, ये सारे मुद्दों को वो एक बंद लिफाफे के रूप में Supremecourt में पेश कर रही थी। लेकिन CJI Chandrachud, उन्होंने ये साफ तौर पर कह दिया था कि यहाँ पर लिफाफा बंद नीति अब नहीं अपनाई जाएगी, आपको जो भी करना है खुलकर यहाँ सामने रखना होगा। दरअसल लिफाफा बंद नीति एक ऐसी नीति है जिसके तहत दिखाते हैं कि आप गोपनीयता के तहत अपनी बात रख सकते हैं। यहाँ पर आप विपक्ष के समक्ष नहीं आते, जनता के समक्ष नहीं आते और जिनके अंतर्गत ये कार्य कर रहे हैं, जिनके लिए आप कार्य कर रहे हैं, उनके समक्ष भी नहीं जाते। यानी कि रिटायर सैनिकों की बात है, गंभीर मुद्दा है, लेकिन रिटायर सैनिकों को इसकी भनक तक नहीं लगती है। तो इसी मुद्दे को लेकर अब ये गर्मा चुका है। अब यहीं पर CJI Chandrachud एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी जाते हैं। लिफाफा बंद को लेकर तो वो पहले से ही मोदी सरकार को लताड़ चुके हैं, लेकिन दोबारा वो ऐसी बयानबाजी करते हैं जिससे लगता है कि सच में गौतम अडानी को लेकर पीएम नरेंद्र मोदी ने जिस तरीके से चुप्पी साध रखी है वो लोकतंत्र पर खतरा है और जनता का पैसा डूबता हुआ नजर आ रहा है। तो ऐसे में यहाँ पर गौतम अडानी पर निशाना साधते हुए और लोकतंत्र पर खतरा बताते हुए गोदी मीडिया को घेरा है। दरअसल CJI Chandrachud एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाते हैं और वहां पर वो बोलते हुए नजर आते हैं कि मीडिया को एकदम निष्पक्ष और स्वतंत्र रूप से पत्रकारिता करनी चाहिए, उन्हें किसी भी किसी के नीचे दबा नहीं होना चाहिए, उन्हें स्वतंत्र रूप से बोलने का अधिकार है, तो वो बिना डरे और बिना किसी के दबाव में अपनी बात को रख सकते हैं। यहाँ पर आपको बता दें कि विपक्ष पर मोदी सरकार हमलावर रहती है कि लोकतंत्र पर खतरा है, क्योंकि उन्होंने बयानबाजी की है कि माइक ऑफ कर दिया जाता है विपक्ष का। लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से पीएम नरेंद्र मोदी गौतम अडानी के मुद्दे को छुपा रहे हैं और जनता का पैसा जिस तरीके इसमें निवेश करके डुबाया गया है, उस मुद्दे पर खुलासा ना करते हुए और Supremecourt में OneRankOnePension को गुप्त तरीके से देना और गौतम अडानी वाले मुद्दे को भी गुप्त तरीके से रखना, इस मुद्दे को दिखाता है कि किस तरीके से लोकतंत्र पर खतरा अब पीएम नरेंद्र मोदी बन रहे हैं और गोदी मीडिया इसमें बराबर की भागीदारी दे रही है। तो चंद्रचूड़ ने साफ तौर पर जजों को भी ये कहा है कि आप स्वतंत्र रूप से यहाँ पर फैसला सुनाएं, ना कि किसी के दबाव में। तो चंद्रचूड़ ने स्वतंत्र रूप से यहाँ पर खुलासा कर दिया है कि पीएम नरेंद्र मोदी गौतम अडानी को छुपाने का कार्य कर रहे हैं और लोकतंत्र पर खतरा वो बन रहे हैं और गोदी मीडिया इसमें बखूबी साथ दे रही है, उनकी तारीफें कर रही है। तो ऐसे में आपको क्या लगता है, गौतम अडानी को छुपाने के लिए, पीएम नरेंद्र मोदी को छुपाने के लिए गोदी मीडिया का बराबर भागीदारी का हिस्सा है? वो लगभग यहाँ पर उन्हीं के इशारों पर कार्य कर रही हैं क्योंकि सत्ता पक्ष पर मोदी सरकार है। तो वैसे में आपको क्या लगता है, गोदी मीडिया को लेकर आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।